Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty bank Nifty for tomorrow. First of all आज का अगर मूवमेंट देखें तो Nifty ने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया, IT sector ने काफ़ी अच्छा पुल किया एंड बट bank-nifty में आपने देखा होगा कि मार्केट कितना भी हाई जा रहा था, bank-nifty एक रेंज में फंसा हुआ है एंड कल ये उम्मीद है कि वो रेंज को ब्रेक करेगा एंड अच्छा मूवमेंट देगा। क्यों वो मैं ये बात बोल रहा हूँ क्योंकि डेटा उस हिसाब से बिल्ड हुआ है ना। So first of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number की मैंने, सो प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं विद बिग प्लेयर डेटा, इसके बाद चार्ट एनालिसिस एंड then हम Option Chain Analysis करेंगे। यहाँ अगर बात करें तो FIIs और DIIs दोनों ने कैश मार्केट में बाइंग की, सो यहाँ दोनों पॉजिटिव हैं, है ना। नेक्स्ट अगर हम बात करें इंडेक्स ऑप्शन की, तो इंडेक्स ऑप्शन में काफ़ी बड़ी सेलिंग की है, so that is also positive, ठीक है। अगर ये बाइंग होती तो फिर नेगेटिविटी आपको देखने को मिलती। यहाँ केवल एक ही चीज़ नेगेटिव, नेगेटिविटी इंडिकेट कर रही है, that is कि यार इंडिया विक्स जो है वो अभी सस्टेन कर रहा है अबव 15, ठीक है। तो ये बड़ा है एक रीज़न जहाँ ये सस्टेन कर रहा है, क्योंकि काफ़ी अगर आप देखेंगे पिछले एक साल छः महीने सात महीने से ये ट्वेल्व के नीचे था, ट्वेल्व टेन इलेवन इस टाइप से चल रहा है। तो थोड़ा ये कॉन्शियस चीज़ है और ये कभी भी बड़ा फॉल क्रिएट कर सकता है। यहाँ डेटा की जो बात कर रहे थे हम, उसमें देखो ऑप्शन एनालिसिस की बात करें तो ऑप्शन में इन्होंने तेरह हज़ार करोड़ की बाइंग की है, किसमें? Bank-nifty में। Bank-nifty में बड़ी बाइंग की है और कल उसकी एक्सपायरी, तो बड़ा मूवमेंट आपको एक्सपेक्टेशन जो रखनी है वो bank-nifty में रखनी है। कल अगर हम ऑप्शन बायर हैं तो हम जो रिस्क लेंगे डे एसएल के इक्वल ही रिस्क लेंगे, ज़्यादा बड़ी रिस्क नहीं लेंगे, वो हम bank-nifty में ले सकते हैं because इसमें इन्होंने बाइंग की। Mid cap Nifty, fin Nifty जिसकी आज एक्सपायरी थी उसमें सेलिंग की है। तो अगर मान लो मार्केट काफ़ी बड़ा अपवर्ड मूवमेंट देता है तो फिर लास्ट में क्या होगा, लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आएगी, और काफ़ी बड़ा डाउनवर्ड मूवमेंट देता है तो लास्ट में क्या होगा, प्रॉफिट बुकिंग आएगी। ये भी हो सकता है कि अगर बड़ा गैप अप गैप डाउन नहीं हो, क्योंकि इन्हें क्या इस पोजीशन से भी निकलना होता है, इसके साथ साथ आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस पोजीशन से भी निकलना। तो ये निकलेंगे कब, जब ये मार्केट आज की क्लोजिंग से पॉइंट थ्री परसेंट ऊपर या पॉइंट थ्री परसेंट नीचे हो। अब मान लो वन परसेंट ऊपर ही खुल गया तो ये इसमें तो प्रॉफिट कमा लेंगे, बट इसमें कब प्रॉफिट कमाएँगे, जब ये मार्केट को नीचे कभी गिरा है, चाहे एक कैंडल में गिरा है ना, बट हाँ काफ़ी नीचे लेवल तक लाएँ, और आज के लेवल पे लाना ज़रूरी नहीं है, नीचे भी लाएँगे तो यहाँ पर जो इन्होंने सेलिंग कर रखी है उसमें प्रॉफिट इनका अच्छा खासा बन जाएगा। और अगर इन्होंने पुट सेलिंग कर रखी है तो यहाँ पर इन्होंने जो बाय कर रखा है वो क्या है, कॉल है या पुट है, ठीक है। तो that is important. ज़्यादा चांसेस क्या लग रहे हैं, क्योंकि यहाँ टोटल ऑप्शन सेलिंग है, यहाँ बिग प्लेयर की बाइंग चल रही है, तो ज़्यादा चांसेस हैं कि हाँ इन्होंने बाइंग कर रखी होगी। बट हाँ हम लेवल टू लेवल की बात करेंगे। अभी तक डेटा साइडवे टू बुलिश है और bank-nifty में एक बड़ा मूवमेंट एक्सपेक्टेड है। बड़ा मूवमेंट किस डायरेक्शन में होगा वो हम चार्ट और Option Chain में डिस्कशन कर लेते हैं।
चार्ट की बात करूँ तो Nifty के लिए चार्ट अगर अब देखा जाए तो 950 का लेवल इंपॉर्टेंट है। 950 टूटता है तो डायरेक्टली आपको बाईस एक सौ बीस तक का रैली देखने को मिलेगी Nifty एंड बाईस दो सौ बयासी इसके बाद नेक्स्ट होगा। यही क्रूशियल लेवल है। अगर यहाँ से रिवर्स हुआ तो भयानक रिवर्सल आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये ट्रिपल टॉप स्ट्रक्चर बन जाएगा। इससे पहले भी यहाँ तक आया था, कल दो दिन पहले भी आया और फिर आज जा रहा है, ठीक है। तो कल के चांसेस हैं, अब नेक्स्ट लेवल यही है, है ना। तो यहाँ तक जाए और सेलिंग आए तो बड़ी सेलिंग देखने को मिलेगी, और अगर इसको सपोर्ट बना लिया तो बहुत बड़ी आपको रैली भी देखने को मिलेगी इन Nifty. नीचे की साइड बात कर लेते हैं, जब तक 900 नहीं टूटता, 890 नहीं टूटता, तब तक कोई दिक्कत नहीं है। बट एक बार 890 टूटता है और उसको रेजिस्टेंस बनाता है मार्केट, तो फिर आपको इक्कीस सात सौ अस्सी तक के लेवल इजीली देखने को मिलेंगे। इसके बाद क्या लेवल रहेंगे तो इक्कीस छः सौ पचास तक के लेवल आपको मार्केट में देखने को मिल सकते हैं। बट हाँ, ये याद रखना इक्कीस नौ सौ चौवन और इक्कीस आठ सौ नब्बे ये ऑलमोस्ट सिक्सटी पॉइंट की रे, रेंज है। और अगर इसके ऊपर मैं बुलिश हूँ तो ये मेरा एसएल होगा, और इसके नीचे मैं बियरिश हूँ तो ये मेरा एसएल होगा। ये नहीं कि मैं बियरिश हूँ और मार्केट ऊपर जा रहा है, मैं बियरिश ही हूँ, वो चीज़ें आपको नहीं करनी, ठीक है। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि ये सिक्सटी पॉइंट का एसएल है। अगर मैं ऑप्शन में कर रहा हूँ, एटीएम भी कर रहा हूँ, तो सिक्सटी में थर्टी पॉइंट या ट्वेंटी पॉइंट है ना, क्योंकि डेल्टा काफ़ी कम होता है, तो आपका पॉइंट ट्वेंटी पॉइंट या थर्टी पॉइंट का एसएल बनना चाहिए, है ना। So that's about Nifty. Bank Nifty की बात कर लेते हैं, क्योंकि कल है एक्सपायरी Bank-nifty की, एंड बड़ा मूवमेंट के एक्सपेक्टेशन भी कहाँ है, Bank-nifty में ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि डेटा उस हिसाब से बिल्ड हुआ है एंड ये काफ़ी टाइम से एक रेंज में भी है, तो हो सकता है ये रेंज को तोड़े। तो ऊपर की रेंज क्या है? ऊपर की रेंज है हमारे पास नौ सौ सत्तर, नौ सौ सत्तर अस्सी का लेवल टूटता है, यानी ऑलमोस्ट हम ये लेके चलें छियालीस हज़ार का लेवल टूटता है तो छियालीस हज़ार तीन सौ तक का मूवमेंट ईजिली देखने को मिलेगा। एंड अगर ये तीन सौ के लेवल के ऊपर सस्टेन करता है तो छियालीस सात सौ तक का नेक्स्ट लेवल आपको देखने को मिलेगा इन Bank-nifty. आप कोई बोलेगा यार ये तो बहुत बड़ा वो हो गया मूवमेंट, नहीं, इतने बड़े मूवमेंट भी नहीं है ये। अगर हम बात करें तो डेढ़ परसेंट का मूवमेंट है ना, डेढ़ दो परसेंट के मूवमेंट Bank-nifty दे देता है। एक्सपायरी में क्या होता है, एक्सपायरी में लोग फंसते हैं, कॉल राइटर पुट राइटर फंसते हैं, तो वो जब एग्जिट करते हैं तो बड़े मूवमेंट मिल जाते हैं। बट हाँ, ये भी चीज़ आपको देखनी होगी कि अगर बड़ा गैप अप हुआ तो फिर प्रॉफिट बुकिंग आएगी। क्यों आएगी? चाहे थोड़ी देर बाद आए, बट हाँ आने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि उनको फिन Nifty में जो उन्होंने ऑप्शन को सेल कर रखा है वहाँ से भी निकलना होगा। क्योंकि जनरली ये क्या करते हैं, कॉल एंड पुट दोनों को सेल करके रखते हैं, ठीक है। बड़ा मूवमेंट होगा, यानी बड़ा मूवमेंट नहीं, बड़ा गैप अप हो गया, गैप डाउन हो गया, तो फिर क्या होगा, सेलिंग प्रेशर जनरेट होगा, नीचे आएगा मार्केट एंड फिर वापस उठा लेंगे वो अपनी ऑप्शन जो उन्होंने फिन Nifty में पोजीशन बना रखी है उससे एग्जिट करेंगे एंड फिर वापस मार्केट उठा लेंगे, ठीक है। तो इसमें मैं आपको प्लान करना है। अब वो बड़ा मूवमेंट अपवर्ड डायरेक्शन में हो या डाउनवर्ड डायरेक्शन में। डाउनवर्ड डायरेक्शन में क्या है, बहुत क्रूशियल लेवल पे है, पैंतालीस हज़ार पाँच सौ अगर टूटता है या छः सौ के नीचे हमें क्लोजिंग मिल जाती है तो पैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी एंड चौवालीस हज़ार आठ सौ अस्सी तक के लेवल आपको bank-nifty में देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर मैं एसएल की बात करूँ तो यहाँ पर 200 पॉइंट का एसएल आपको बनेगा in buying side as well as in selling side. तो 200 पॉइंट का एसएल है। अब एक्सपायरी वाली ट्रेड अगर कल की एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे हैं तो ये 200 पॉइंट तो नहीं ले सकते, है ना। तो उस टाइम पे क्या होगा कि अगर मैं नौ सौ बासठ के ऊपर बाय कर रहा हूँ तो फिर मैं छियालीस हज़ार एक सौ का सी बाय करूँ जो कि मुझे तीस या चालीस रुपये पे मिल जाएगा। और अगर मैं 600 के नीचे बाय कर रहा हूँ तो फिर मैं 500 का पुट बाय करूँ या 400 का पुट बाय करूँ ताकि वो तीस चालीस रुपये का मिल जाएगा और मेरे डे एसएल के बराबर ही मेरा रिस्क रहेगा। तो क्वांटिटी भी मैनेज करनी है, ये नहीं कि मेरे को ये प्रीमियम बाय करनी है, एक तो प्रीमियम बाय करनी है और कितनी क्वांटिटी बाय करनी है। अगर मेरे पास 1 लाख का कैपिटल है तो फिर मैं केवल तीन हज़ार रुपये से ट्रेड करूँगा एक्सपायरी वाले डे में, है ना, या फिर मैं नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड करूँ। इन चीज़ों का आपको ध्यान रखोगे तो आपको चीज़ें समझ में आएंगी और आपके फेवर में चीज़ें होना स्टार्ट होंगी, क्योंकि तीन हज़ार भी लगाओगे तो भी छः कमा लोगे और एक लाख लगाओगे तो रिस्क के डर से आप कैपिटल लॉस के डर से या तो लॉस में ही निकलोगे एट्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट बेनिफिट भी कमाओगे तो एक दो हज़ार रुपये कमाओगे, ठीक है। या एकदम मूवमेंट हो गया जिसकी एकदम यानी आपने एंटर किया थोड़ी देर में मूवमेंट हो गया तो फिर नो डाउट फिर आप कमा लोगे, वो अलग चीज़ है। तो इन चीज़ों को समझ के रखना, तीन हज़ार से जब मैं छः हज़ार कमा सकता हूँ तो मैं रिस्क एक लाख की क्यों बढ़ाऊँ, है ना। इस वे में आपको प्लानिंग करनी है इन bank-nifty। लेवल क्लियर है पैंतालीस दो सौ अस्सी और ये टूटेगा तो चौवालीस आठ सौ अस्सी तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। और कल है एक्सपायरी, एक्सपायरी में जब पुट राइटर कॉल राइटर फंसते हैं तो वो, अ, डायरेक्ट इक्विटी मार्केट में बाय करके मार्केट को अप एंड डाउन करा देते हैं। सो, अ, बात कर लेते हैं Option Chain क्या इंडिकेट कर रहा है। तो Option Chain अगर हम बात करें तो Option Chain क्लियरली बुलिश है, है ना। यहाँ पर देखूँ तो in the money call writers ने भी एग्जिट किया है और ऑलमोस्ट सभी जगह पुट राइटर्स बैठे हुए हैं, केवल एक पोजीशन है बाईस हज़ार पचास जहाँ से एग्जिट हुआ है, तो दैट्स, uh, डजन अ बिग थिंग, ठीक है। तो यहाँ गैप अप की चांसेस काफ़ी हायर साइड है इन nifty, डेटा उस हिसाब से बिल्ड है। अब वो सर्वाइव करेगा नहीं करेगा तो 150 का लेवल इंपॉर्टेंट है। अगर ये सपोर्ट बन जाता है तो नो डाउट हमें अच्छा ऊपर जाके कैंडल में ही जाए और अगली कैंडल में आ जाए वो उसकी बात नहीं कर रहा है ना, ऊपर जाके रुकने की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो 150 जो इसका हाई है उसके ऊपर सर्वाइव करता है तो नो डाउट आपको एक अच्छा मूवमेंट अपसाइड दिखेगा इन नेक्स्ट फ्यू डेज, ठीक है। तो कंटिन्यू चलेगी ये रैली फिर, है ना। अब कॉल एंड पुट कहाँ बाय कर सकते हैं, तो इक्कीस आठ सौ नो डाउट हमारे कॉल के लेवल हो गए। अब इक्कीस सात सौ भी हमारा कॉल का लेवल है, इक्कीस नौ सौ भी हमारा अब कॉल का लेवल हो चुका है। सब जगह पचास पॉइंट का रिस्क रहेगा हमारा और हंड्रेड एंड ट्वेंटी पॉइंट्स के टारगेट रहेंगे, ठीक है। जैसे ही पचास पॉइंट आपके डायरेक्शन में जाता है तो फिर आप क्या करेंगे, आप, आप पचास पॉइंट आगे यानी कोस्ट टू कोस्ट एसएल को शिफ्ट कर देंगे सो that हमारा लॉस नहीं हो। सिमिलर वे में पुट के लेवल एक तो बाईस एक सौ पचास क्रूशियल लेवल है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है बाईस एक सौ पचास।
ये यानी थर्ड टॉप बन के अगर गिरना स्टार्ट हुआ, नहीं गिरे अच्छी बात है, बट अगर गिरना स्टार्ट हुआ तो फिर थोड़ा बहुत तो ये स्कैल्पिंग तो यहाँ कर ही सकते हो, थोड़ा बहुत गिरेगा बट पुल बैक यहाँ रुक जाएगा तो नो डाउट अच्छा अपवर्ड मूवमेंट देगा। बट अगर ये गिरावट स्टार्ट हुई तो काफ़ी भयंकर गिरावट भी आप देखने को मिल सकती है। So be ready for that also. तो बाईस एक सौ पचास एक तो ये लेवल हुआ, एक हमारे पास बाईस पचास का लेवल है और फिर थर्ड लेवल नहीं, बस दो ही लेवल है जहाँ पर हम पुट बाइंग कर सकते हैं। एंड यहाँ पर रिस्क क्या रहेगा, यहाँ पर रिस्क आपका पचास पॉइंट का एंड टारगेट आपके वन ट्वेंटी पॉइंट के रहेंगे। जैसे ही पचास पॉइंट आपके डायरेक्शन में जाता है आप कोस्ट टू कोस्ट आओगे, फिर पचास पॉइंट और जाता है तो पचास पॉइंट के प्रॉफिट पे आओगे, फिर अगर ट्वेंटी थर्टी पॉइंट जाता है तो यहाँ बुक कर लेंगे। इसमें में आपकी प्लानिंग होनी चाहिए इन निफ्टी। चलो bank-nifty की Option Chain देख लेते हैं, because expiry तो bank-nifty की ही है। bank-nifty की Option Chain की बात करूँ तो पैंतालीस हज़ार सात सौ के अराउंड इसने क्लोजिंग दी है। एंड यहाँ क्रूशियल लेवल क्या है, यहाँ क्रूशियल लेवल आपका है छियालीस हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। इस लेवल को ध्यान रखना, दो सौ भी हो सकता है, थोड़ा बहुत ऊपर थोड़ा बहुत नीचे हो सकता है, बट हाँ एक सौ पचास इज़ अ क्रूशियल लेवल। हो सकता है कल आपको मार्केट क्रूशियल लेवल पे ही ये ओपन करना है, तो हो सकता है यहीं ओपन होता हुआ मार्केट देखने को मिले। यहाँ अगर ऊपर जाता है तो फिर आपका जो एसएल बनेगा, अगर 200 क्रॉस हो गया और सस्टेन कर गया तो फिर नो डाउट अपसाइड आपको देखने को मिलेगा। बट जब तक 200 क्रॉस नहीं हुआ या 200 पर ये रेजिस्टेंस फेस कर रहा है तो फिर फॉल कंफर्म आपको देखने को मिलेगा। कहाँ तक देखने को मिलेगा, पैंतालीस नौ सौ तक का, ठीक है। और यहाँ पर हम एसएल क्या लेके चलेंगे तो 100 पॉइंट का आपका एसएल बनेगा 200 से 300 तक का, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम पुट की बात करें तो पुट और कहाँ बाय कर सकते हैं। अगर यहाँ नहीं ओपन होता, 980 पे ओपन होता है तो 980 के अराउंड अगर रेजिस्टेंस फेस करता है तो भी हम पुट अटेम्प्ट कर सकते हैं विद 100 पॉइंट एसएल। तो ये ध्यान रखना, पैंतालीस नौ सौ अस्सी या छियालीस दो सौ, दो लेवल जहाँ हम पुट अटेम्प्ट कर सकते हैं इन bank-nifty। अब कल की एक्सपायरी में कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा, देखो 980 पे दिखता है तो हम 800 का पी बाय करेंगे और क्वांटिटी उतनी रखेंगे कि हमारा थ्री परसेंट जितना कैपिटल है केवल उससे ही हम बाय करेंगे पुट बाय, उससे ज़्यादा नहीं रिस्क लेना है ना। छियालीस दो सौ पर दिखता है तो छियालीस हज़ार का पी सुबह दिखता है तो छियालीस हज़ार का, और अगर आपको एक दो बजे के अराउंड दिखता है तो छियालीस हज़ार एक सौ का पी बाय करना है, क्योंकि वो उस रेंज में आ जाते हैं वो, है ना, वैल्यूज़ कम हो जाती है, डीके ऑलमोस्ट हो चुके होते हैं ना। सो ये थोड़ा ध्यान रखना क्या हमें बाय करना है और कितना हमें बाय करना है। तीन परसेंट कैपिटल से ज़्यादा एक्सपायरी वाली ट्रेड नहीं करनी कभी भी, और बाकी ट्रेड जो भी करनी है वो तीन परसेंट से ज़्यादा एसएल देना नहीं है, ठीक है। तो इसमें एसएल की बात नहीं करते, इसमें डायरेक्टली प्रीमियम ही हम क्वांटिटी उतनी खरीद रहे हैं, और तीन से अगर छः बन जाए तो फिर दिक्कत ही क्या है, है ना। जब तीस रुपये की चीज़ खरीदोगे और गिर अगर गिरावट हुई तो कहाँ तक की एक्सपेक्टेशन, नौ सौ तक की, ये मिल जाएगा हमें तीस चालीस रुपये का, नौ सौ तक आया तो ये डेढ़ सौ का हो जाएगा। तीस चालीस तीस रुपये की चीज़ तीन हज़ार रुपये आपने लगाया और डेढ़ सौ हो गया तो पंद्रह हज़ार बनता है ना। तो इसमें मैं थोड़ा समझ के चलिए, है ना।
ओके, कॉल कहाँ अटेम्प्ट कर सकते हैं? सो कॉल का एक तो लेवल बन रहा है हमारा 550, जहाँ पर आज काफ़ी सॉलिड सपोर्ट मिला है इनको। एंड इसके बाद अगर गिरता है तो फिर हमारा 200 का लेवल कॉल का बनेगा, 250 लेके चलना, 250, ठीक है। तो 550 एंड 250 दो कॉल के लेवल हैं, दोनों हर जगह आपका 100 पॉइंट का रिस्क एंड 250 के टारगेट है। बट टारगेट किस वे में अचीव करना है ये क्लियर रखना। 100 पॉइंट का जैसे ही आपका मूवमेंट आपके डायरेक्शन में हो जाए तो फिर हमें क्या करना है, एसएल को कोस्ट टू कोस्ट, और फिर 100 पॉइंट होते हैं 100 के बेनिफिट पे, फिर 50 पॉइंट या 100 पॉइंट होते हैं आपको बुक कर लेना है इस वे में, है ना। कॉल डायरेक्शन में भी सेम 100 पॉइंट होते ही आपको कोस्ट टू कोस्ट आ जाना है, फिर 100 पॉइंट होते ही आपको 100 के बेनिफिट में आ जाना है, उसके बाद 50-60 पॉइंट हो तो हमें बुक कर लेना। तो ये हमारी प्लानिंग रहेगी कल के लिए फॉर एक्सपायरी। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, नहीं है समझ में आया तो भी कमेंट कीजिए, और नहीं आया किसी चीज़ को आप चाह रहे हैं कि अच्छे से और एक्सप्लेन किया जाए तो वो भी कमेंट कीजिए, है ना। तो इनसे चीज़ों इन चीज़ों से क्या होता है, एल्गोरिदम में वीडियो जाती है एंड वहाँ से काफ़ी लोगों तक यूट्यूब प्रमोट करता है ना। तो जितने ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगी, जेन्युइन एनालिसिस है, उतना ही बेनिफिट होगा लोगों का एंड ऑल्सो चैनल का, ठीक है। सो आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.